WiFi and hotspot not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है किसी भी एंड्रॉयड डिवाइस के वाईफाई और हॉटस्पॉट का जो प्रॉब्लम है इसको आप फिक्स कैसे कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर कभी-कभी दोनों में प्रॉब्लम आ जाते हैं। ठीक है, तो वीडियो को अंत तक देखें, जो भी सॉल्यूशन है आप उसको फॉलो करें, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को बिना देर किए हुए यहाँ पर शुरू करते हैं। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाके चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले तो आपको क्या करना होगा, आप दोस्तों यहाँ पर डिवाइस को एक बार रिस्टार्ट कर लीजिए। ठीक है, रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों जाइए अपने मोबाइल सेटिंग के अंदर पे। सबसे पहले तो दोस्तों हम यहाँ पर वाईफाई का जो इशू है उसको हम फिक्स करते हैं। तो हमें जाना है दोस्तों वाईफाई के अंदर पे। उसके बाद दोस्तों वाईफाई को ओपन करके एडिशनल सेटिंग पे हमें चले जाना है। उसके बाद दोस्तों वाईफाई असिस्टेंट को यहाँ पर ऑन कर देना है। आप जब वाईफाई असिस्टेंट, अ, असिस्टेंट को यहाँ पर ऑन करते हैं तो आपका वाईफाई जो है किसी अच्छे वाईफाई के साथ ही हमेशा कनेक्ट करते हैं। ठीक है, मान लीजिए यहाँ पर dot in WiFi network available है और दोस्तों आपका जो वाईफाई कनेक्शन है वो, अ, जो भी वाईफाई कनेक्शन जो है वो स्ट्रिंग हो, स्ट्रॉन्ग है, उसमें जाके वाईफाई असिस्टेंट कनेक्ट कर लेते हैं। ठीक है, तो ये ऐसा काम करते हैं। तो इसको इनेबल कर ले। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर बैक कीजिए। उसके बाद जाइए अपने कनेक्शन एंड शेयरिंग पर और यहाँ पर आपको मिलेगा नीचे रीसेट वाईफाई मोबाइल नेटवर्क्स, उसमें क्लिक करके आपको रीसेट सेटिंग कर देना है। ठीक है, इसको कहते हैं नेटवर्क सेटिंग रीसेट। यदि आपको यह ऑप्शन नहीं मिल पा रहा है तो सर्च सेटिंग पर टैप करें, उसमें टाइप कीजिए नेटवर्क सेटिंग रीसेट या फिर रीसेट नेटवर्क सेटिंग आपको मिल जाएगा। ये करने के बाद दोस्तों आपका वाईफाई का प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट में क्या करना है, आपको जाना है पोर्टेबल हॉटस्पॉट में। उसमें जाके दोस्तों आपको जो है चेक करना है आपका सेटअप हॉटस्पॉट पासवर्ड वगैरह। ठीक है, हॉटस्पॉट का जो पासवर्ड है उसको दोबारा से सेट कीजिए। सिक्योरिटी पर क्लिक करके एक बार नॉन कर दीजिए। उसके बाद सिक्योरिटी पर ही क्लिक करके आपको, अ, W P A to P S K पर सेट करना है, यानी कि आपका पासवर्ड यहाँ पर आपको लगाना होगा। पासवर्ड लगा लीजिए, टिक कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों जाइए अपने वन टाइम डेटा लिमिट पर। वन टाइम डेटा लिमिट को यहाँ पर ऑफ कर दीजिए। ये ऑफ करने के बाद दोस्तों आप बैक कीजिए और अपना जो मोबाइल है उसको रिस्टार्ट कीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो वाईफाई और हॉटस्पॉट दोनों काम नहीं करने का सॉल्यूशन यही है। तो इसके बाद आपका सॉल्यूशन काम कर जाएगा। और दोस्तों जब भी आप हॉटस्पॉट वाईफाई जो भी यहाँ पर कनेक्शन करते हैं उस वक्त दोस्तों आपका इंटरनेट कनेक्शन को चेक करें। यदि आप हॉटस्पॉट शेयर कर रहे हैं तो आपका इंटरनेट कनेक्शन ऑन होना चाहिए, ठीक है, तब काम करेगा।
और दोस्तों इसके बाद ठीक है, यदि प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है आपका तो अच्छी बात है, यदि अभी भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पा रहा है तो जाइए अबाउट फ़ोन पे और अपना जो मोबाइल का सॉफ्टवेयर है उसको अपडेट करें। सिस्टम अपडेट पर जाके आपको सॉफ्टवेयर को अपडेट कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो आप ये भी करके देखें, यदि इससे कम बन जाता है तो अच्छी बात है, यदि इससे भी प्रॉब्लम जो है आपका फिक्स नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, आपको नीचे आके बैकअप एंड रीसेट पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको फैक्ट्री रीसेट कर देना है। फैक्ट्री रीसेट करने के साथ ही साथ दोस्तों आपका जो वाईफाई और हॉटस्पॉट का प्रॉब्लम है दोनों का यहाँ पर फिक्स हो जाएगा। ठीक है, तो बस आपको ये सॉल्यूशन यहाँ पर फॉलो करना है। उसके बाद दोस्तों देखिए आपका हॉटस्पॉट और वाईफाई दोनों का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर फैक्ट्री रीसेट करने से पूरा सेटिंग जो है आपका क्लियर हो जाएगा, डेटा वगैरह क्लियर हो जाएगा। ठीक है, और आपको कंपनी डिफ़ॉल्ट सेटिंग यहाँ पर मिल जाएगा। तो बस दोस्तों ये है इसके लिए सॉल्यूशन। और दोस्तों यहाँ पर कभी-कभी जो है क्या हो जाता है, फैक्ट्री रीसेट करने के बाद भी काम नहीं करते हमारा वाईफाई हॉटस्पॉट, तो उसमें आप क्या कर सकते हैं, तो दोस्तों आप सिंपली टेक्नीशियन के पास जाइए, शो करवा दीजिए अपना मोबाइल, क्योंकि दोस्तों मदरबोर्ड में आपका प्रॉब्लम हो सकते हैं। ठीक है, उसमें प्रॉब्लम होगा तो भी आपका ये प्रॉब्लम, आ, आपको ये प्रॉब्लम दे सकते हैं। तो बस दोस्तों आपको ये भी एक बार कॉन्फर्म कर लेना है, सॉल्यूशन कंप्लीट कीजिए, उसके बाद आप डिसाइड कीजिए आपको क्या करना है। ठीक है, तो आज की इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। यदि आपको कोई भी कन्फ्यूजन है, किसी भी तरह का कोई मदद चाहिए तो आप हमें जो है Twitter पर कांटेक्ट जरूर कर लीजिए, या फिर comment डाउन करके बताइए कि आपको किस तरह का प्रॉब्लम है या फिर आपको क्या चाहिए यहाँ पर। ठीक है, तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो पर। Thanks for watching.